दिवाली की रात आगी की चपेट में आने से 50 वर्षी महिला गंभी रुप से जुलस गई है पूज़ा करते वक्त दिये की आगी ने उसके कपड़ों को पकर लिया और देखते ही देखते वही आगी की चपेट में आ गई घटना में वह करीब 75 प्रतिशत जल गई है जिसे पहले मेडिकल कॉलेज जिलस पताल में उपचार दिया गया फिर उसे बहतर उपचार के लिए बिलासपुर रिफॉर कर दिया गया दिवाली की रात मुड़ापाश शेतर में रहने वाली एक पचास वश्य महिला के लिए काली रात साबित हुई है पूजा करने के दोरान बहा आग की चपेट में आ गई जिससे बहुगंभीर रुप से जुलस गई और उसका शरीर करीब 75 प्रतिशत जल गया है बताया जा रहा है कि लक्षमी बाई पूजा कर रही थी इसी दोरान दिये की आग ने उसके कपड़ों को पकड़ लिया और वो आग की लप्टों से घिर गई घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी की स्थते निर्मित हो गए आसपास के लोगों ने जयसे तैसे आग को बुझाया और मैडिकल कॉलेज जिला अस्पताल में दाखिल कराया महिला के स्थते गंभीर देख प्राथमिक उपचार देने के बाद उसे बहतर उपचार के लिए बिलासपूर रेफर कर दिया गया है बताया जा रहा है कि लक्षमी पती के साथ घर पर रहती है और उसके बच्चों कमाने खाने के लिए बाहर गए हुई है बहराल महिला का उपचार अस्पताल में किया जा रहा है है और उनका पिस्तुति अभी सामान ने जानाख है